Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ bina gas जलाए बहुत ही बढ़िया पापड़। ये पापड़ ना फटेंगे ना टूटेंगे और इसे बनाने के लिए किसी भी सांचे या मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पापड़ को कैसे बनाना है, क्या-क्या चीज़ें यूज़ करनी है और पापड़ को मैंने यहाँ पर आपको सुखा के भी दिखाया है, साथ ही मैंने फ्राई करके भी दिखाया हुआ है कितना कुरकुरा ये पापड़ बना हुआ है। इसका आप साइज़ देख सकते हैं, कलर देख सकते हैं। तो चलिए इस पापड़ को कैसे बनाना है आपको मैं पूरी रेसिपी में बताऊंगी, तो प्लीज़ आप पूरे वीडियो में बने रहिएगा। और अगर आपके मन में कोई भी विचार आए तो आप मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको पूरा आंसर देने की कोशिश करूंगी। bina gas जलाए इस पापड़ को बनाने के लिए हमें चाहिए बॉईल किया हुआ चावल। जी हाँ, आज मैं इस पापड़ को बॉईल किए हुए रात के जो चावल बच जाते हैं ना, सुबह आप इसे फेंक देते हैं या फिर कुछ लोग इसे गर्म करके खाना पसंद करते हैं, लेकिन जो रात का चावल होता है ना, इसे आप अगर गर्म करके सुबह खाते हैं तो ये सेहत के लिए थोड़ा नुकसानदायक होता है और वेट भी ज़्यादा बढ़ता है। इसीलिए मैं जो है इसे फेंकना नहीं चाहती हूँ और खाना भी नहीं चाहती हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी कुछ रेसिपी जो है नई ट्राई किया जाए। इस पापड़ को मैंने कई बार जो है ट्राई किया है, बहुत ही बढ़िया ये पापड़ बनता है। आज मैं आप लोगों के साथ पहली बार ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब भी अगर घर पे बॉयल किया हुआ चावल बच जाए तो आप उसे फेंके ना, आप इस तरीके से पापड़ बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। आप लोगों को ये तरीका बहुत ही पसंद आएगा। तो जितना चावल है आप उतना चावल ले लीजिएगा। रात का जो चावल होता है इसमें रूखापन होता है, तो हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे गर्म पानी। तो यहाँ पर मैंने चाय वाले कप से जो है पानी लिया हुआ है, मैंने आधा कप पानी लिया हुआ है। पानी डालने के बाद चावल को मिक्स करेंगे। अगर ज़्यादा रूखापन रहेगा ना तो आप जो है एक कप पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पानी गर्म रहेगा और आप चावल को मिक्स कर देते हो तो वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो चावल है वो जो है अलग-अलग दाने में दिखाई दे रहा है, मतलब कि एकदम खिला हुआ ये चावल बना हुआ था, एकदम चिपचिपा नहीं था। अगर चिपचिपा चावल रहता है तो पानी की क्वांटिटी थोड़ा कम इस्तेमाल करनी होती है। मैंने सिर्फ आधा कप पानी इस्तेमाल किया हुआ है। मिक्स करने के बाद 10 मिनट ऐसे ही रख दीजिएगा चावल को ढक करके, ताकि पानी अच्छे से सेट हो जाए चावल में। उसके बाद हमें जो है चावल को छानना है। तो मैंने यहाँ पर ये बड़ी छन्नी लिया हुआ है, इसमें हम चावल को डालेंगे और हल्के हाथों से मैश करते हुए छान लेंगे। इस तरीके से आप जब चावल को छानते हैं तो चावल में एक भी दाना नहीं बचता है और चावल के अंदर चिपचिपापन आ जाता है, क्योंकि पहले ही मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि रात के बचे हुए चावल में रूखापन बहुत ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से आप जब मैश करते हुए छानते हो ना तो रूखापन निकल जाता है और इसमें चिपचिपापन आ जाता है।
अगर इस तरीके की छन्नी घर पे नहीं है तो कोई बात नहीं, आटा छानने वाली जो छन्नी आती है आप उसमें भी छान सकते हैं। तो इसी तरीके से जो है मैश करते हुए मैंने दो तीन बार में चावल को छाना हुआ है, क्योंकि अगर एक बार में छानने के लिए डाल देती ना तो जगह नहीं बचती, इसलिए। तो जैसे ही आप देखें कि सारा छन चुका है, आप देख सकते हैं ऊपर से इस तरीके से देखिए ये थोड़ा सा बचा हुआ है, ये अच्छे से छन चुका है, एक भी दाना जो है इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। अब हम छन्नी को बाहर निकाल लेते हैं। नीचे आप देख सकते हैं कि चावल जो है वो अच्छे से छन करके पेस्ट तैयार हो चुका है और ये काफ़ी सूखा सूखा है, मतलब जैसे बॉईल किया हुआ आलू आप मैश कर दो तो इस तरीके का हो जाता है ना, एकदम ये वैसे ही दिखाई दे रहा है। अब जो है पापड़ बनाने के लिए आप इसमें अपनी मनपसंद कोई भी चीज़ डाल सकते हैं, मतलब कि कुछ लोग जो है इसमें ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल करते हैं और कुछ लोग पापड़ सिंपल पसंद करते हैं। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल नहीं करूँगी, बस थोड़ा सा डालती हूँ। तो यहाँ पर लिया हुआ है मैंने आधा चम्मच साबुत जीरा। जीरा डालने से पापड़ का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और साथ में लिया है मैंने एक चम्मच कूटी हुई लाल मिर्ची। इसी के साथ यहाँ पर मैंने लिया हुआ है एक चौथाई चम्मच हींग। हींग डालने से चावल का जो पापड़ बनेगा ना वो बहुत ही टेस्टी बनेगा और हींग फ्लेवर का बनेगा। तो मुझे यहाँ पर पापड़ हींग फ्लेवर का चाहिए, इसलिए मैंने हींग ऐड किया है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड किया है आधा चम्मच नमक। ध्यान रखिएगा कि नमक हमें पापड़ बनाते समय स्वादानुसार से थोड़ा सा कम इस्तेमाल करना होता है, यानी कि अगर आप एक चम्मच नमक डालने वाले हैं तो उससे जो है आप एक तिहाई चम्मच डालिएगा तो एकदम परफेक्ट मेजरमेंट रहेगा। क्योंकि पापड़ सूखने के बाद अगर आप स्वादानुसार नमक डालते हैं तो नमक ज़्यादा हो जाता है। तो हाथ में थोड़ा सा मैंने ऑयल लगाया है और उसके बाद जो है मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये चिपचिपा सा हो गया है। अब अपने हाथ में थोड़ा सा फिर से ऑयल लगाइएगा और छोटी-छोटी लोई तैयार करेंगे। तो यहाँ पर लोई जो है आप साइज़ बड़ा छोटा कर सकते हैं, मतलब पापड़ जितने बड़े साइज़ का बनाना चाहते हैं उस हिसाब से। मैंने यहाँ पर देखिए इतना जो है लिया हुआ है और मुझे थोड़ा बड़ा साइज़ लग रहा है तो थोड़ा सा निकाल देती हूँ, क्योंकि पापड़ बहुत बड़े साइज़ के रहते हैं ना, तो फिर जो है उठाने और रखने में प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ की लोई बनाया हुआ है ताकि पापड़ मीडियम साइज़ का बने। तो सारी जो है इसी तरीके से पहले लोई बना लेंगे और फिर हम लोई को ढक करके रखेंगे ताकि ऊपर से ड्राई ना हो, क्योंकि ऊपर से ड्राई हो जाएगी ना फिर पापड़ बेलते समय फट जाती है। उसके बाद पापड़ बनाने के लिए एक छोटी सी पॉलीथीन लिया है मैंने, इस पर हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। और आइए आप लोगों को मैं बिना मशीन बिना किसी सांचे के बहुत ही सिंपल तरीके से पापड़ बनाने का तरीका बताती हूँ। तो ऑयल लगाने के बाद पॉलीथीन में हम एक लोई लेंगे। लोई को जो है आप जिस पे पापड़ बनाना चाहते हैं, मतलब आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, पॉलीथीन ले सकते हैं, जिस पे भी आप पापड़ फैलाना चाहते हैं उसके ऊपर रखिएगा एक लोई। लोई के ऊपर से जो है छोटी वाली पॉलीथीन रखेंगे, जिधर हमने ऑयल लगाया है उधर की तरफ रखेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे। और मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक प्लेट, तो जिस प्लेट की नीचे का हिस्सा बराबर हो वैसी प्लेट लीजिएगा और ऊपर से रख के हल्का सा प्रेस कर दीजिएगा। तो पहले थोड़ा सा प्रेस करके चेक करिएगा, अगर साइज़ बराबर आ गया है तो आप वो निकाल लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने पहले प्रेस किया हुआ साइज़ बराबर नहीं था, दोबारा रख करके फिर से प्रेस किया है। उसके बाद प्लेट को साइड में रख दिया है और फिर अपनी उंगली से हल्का सा प्रेस करते हुए बराबर कर देंगे। कई बार ऐसा होता है कि पापड़ थोड़ा मोटा पतला रहता है तो उंगली से प्रेस करते हुए आप बराबर कर दीजिएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया पापड़ तैयार हो गया है। इसी तरीके से बाकी पापड़ हमें जो है फैला देना है और उसके बाद इस पापड़ को आप चाहें तो धूप में फैला सकते हैं या फिर फ़ैन के नीचे भी सुखा सकते हैं। तो मैंने इसे फ़ैन के नीचे सुखाया हुआ है। दो से ढाई दिन जो है इसे सूखने में लग जाता है। दूसरे दिन मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, बहुत ही बढ़िया ये पापड़ सूख कर तैयार हो चुके हैं। आप इसका साइज़ देख सकते हैं, कलर देख सकते हैं, बहुत ही परफेक्ट पापड़ बना हुआ है। आइए आप लोगों को मैं फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो ध्यान रखिएगा कि ऑयल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम हाई रखिएगा। एक पापड़ डालने के बाद हल्का सा प्रेस कर दीजिए और ये बहुत ही बढ़िया जो है पापड़ फ्राई होकर तैयार हो चुका है। बहुत ही प्यारा सा कलर आया हुआ है और ये पापड़ जो है ना बिल्कुल भी ऑयली नहीं रहता। मतलब कुछ पापड़ ऐसे होते हैं जिन्हें आप फ्राई करते हैं तो वो ऑयली दिखाई देते हैं, लेकिन ये चावल का पापड़ है ना तो ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं रहता है, खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। तो आप लोगों को मैं यहाँ पर तोड़ करके दिखा देती हूँ कितना ज़्यादा ये क्रंची बना हुआ है। मेरे तरीके से आप अपने घर पे bache huye chawal ke papad बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.